दोस्तों अगर आपने भी matric pass scholarship 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किया था और आपका जो फॉर्म है वो किसी कारणवश आपका reject हो चुका है, चाहे आपका कैटेगरी मिसमैच हो, रिजेक्टेड बाय पीएफएमएस हो, या आपका फादर्स नेम मिसमैच हो, मदर्स नेम मिसमैच हो, डीओबी वेरिफिकेशन मिसमैच हो, मार्क्स मिसमैच हो, नेम वेरिफिकेशन मिसमैच हो, यानी कि आपका किसी भी कारणवश आपका फॉर्म reject हो चुका है, तो किस प्रकार से आप अपने फॉर्म को सुधार करेंगे, जिसकी कंप्लीट जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को आप लोग पूरा नहीं देखते, इसी कारण आप लोगों का फॉर्म reject होता है। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो को आप पूरा देखिएगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। तो चलिए हम बिना देरी किए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको चेक करना होगा कि आपका जो फॉर्म है वो किस कारण से reject हुआ है। तो उसको चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में गूगल को ओपन करना होगा। उसके बाद आपको सर्च बार में सर्च करना होगा मेधा सॉफ्ट। तो जैसे ही आप मेधा सॉफ्ट लिखकर सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस शो होगा और यहाँ पर जो सबसे पहले नंबर पर मेधा सॉफ्ट का लिंक मिल रहा है, इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आप मेधा सॉफ्ट के ऑफिशियल पोर्टल पर रिडायरेक्ट हो जाइएगा। इस वेबसाइट का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद नीचे की ओर स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको मुख्यमंत्री बालक बालिका 10th पास प्रोत्साहन योजना वाले सेक्शन में एक लिंक मिलेगा अप्लाई फॉर ऑनलाइन 2023 का, इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना है। तो उसके लिए आपको नीचे आना होगा। नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा गेट एप्लीकेशन स्टेटस का, इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने एप्लीकेशन स्टेटस चेक करने वाला पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा। तो यहाँ पर आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक न्यू इंटरफेस शो होगा और यहाँ पर आपके एप्लीकेशन का करेंट स्टेटस शो हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको बेनिफिशियरी स्टेटस में चेक करना है कि किस कारण से आपका जो फॉर्म है वो reject हुआ है। जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं इस स्टूडेंट का जो है कैटेगरी मिसमैच हो चुका है, तो इसको किस प्रकार से सुधार करना है जिसकी भी जानकारी बताएंगे। और यहीं पर आप देखेंगे तो इसी स्टूडेंट का जो है अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस में रिजेक्टेड बाय पीएफएमएस बता रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो रीजन में बता रहा है U I D never enable for DBT. तो इस प्रकार से अगर आपका भी अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस reject हुआ है तो इसको आप कैसे सुधार करेंगे, जिसकी भी कंप्लीट जानकारी बताएंगे। और बहुत सारे स्टूडेंट का जो होता है मार्क्स मिसमैच हो जाता है, किसी का डीओबी मिसमैच हो जाता है और किसी किसी स्टूडेंट का मदर्स नेम मिसमैच हो जाता है और कुछ स्टूडेंट का फादर्स नेम मिसमैच हो जाता है और किसी किसी का नेम मिसमैच हो जाता है। तो इनमें से किसी कारण से आपका फॉर्म reject हुआ है तो कैसे आप सुधार करेंगे उसकी कंप्लीट जानकारी हम एक एक करके आपको प्रोवाइड करेंगे। तो वीडियो को आप अंत तक देखिएगा, क्योंकि आप वीडियो को अंत तक नहीं देखते हैं और कमेंट करते रहते हैं कि हमारा जो फॉर्म है वो reject हो चुका है तो उसको हम कैसे सुधारें। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर आपका भी कास्ट कैटेगरी मिसमैच हो चुका है तो आपको कैसे इसको सुधार करना है। तो देखिए, अगर आपका कास्ट कैटेगरी मिसमैच हो चुका है तो उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर जब आएंगे तो यहाँ पर आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगा, click here to upload caste certificate only for caste mismatch का। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालना होगा और ये सारा चीज फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वेरीफाई का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने का। तो यहाँ से आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है और जैसे ही आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे उससे कुछ दिनों बाद यानी कि 10 से 15 दिनों के भीतर ही आपका जो कास्ट मिसमैच हुआ है उसको वेरीफाई कर दिया जाएगा। तो ये तो प्रोसेस हो गया जिस स्टूडेंट का कैटेगरी मिसमैच हुआ है उसके लिए। और अब चलिए हम बात कर लेते हैं जिस स्टूडेंट का अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस में रिजेक्टेड बाय पीएफएमएस बता रहा है और यहाँ पर रीजन में U I D never enable for DBT बता रहा है, तो उस स्टूडेंट को कैसे अपना फॉर्म सुधार करना है। तो देखिए, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। आपको जो है सबसे पहले आपको अपने बैंक को आधार से सीड करवाना होगा। तो उसके लिए आपको अपने बैंक में विजिट करना होगा और वहां पर जा करके आपको अपने बैंक को आधार से सीड करवाना होगा। जैसे ही आपका बैंक आधार से सीड हो जाएगा, यहाँ पर आपका अकाउंट जो है ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। इसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और इसमें भी जो है आपको 10 से 15 दिनों का समय लग सकता है। और अगर आप अपने बैंक में जाते हैं और वहां पर आपके बैंक को आधार से सीड नहीं किया जाता है तो ऐसे केस में आप इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक में एक अकाउंट खुलवा सकते हैं जो कि आधार से सीधे अकाउंट खुलता है और अकाउंट खुलवाने के 10 से 15 दिनों के भीतर यहाँ पर अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। तो ये भी आप समझ गए कि जिस स्टूडेंट का अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस reject हो चुका है उसको क्या करना है।
अब चलिए हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि जिस स्टूडेंट का आधार डीओबी मिसमैच हो चुका है उसको कैसे अपना आधार डीओबी सुधार करना है। तो देखिए, अगर आपका भी आधार डीओबी मिसमैच हो चुका है तो आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। आपको सबसे पहले अपने आधार कार्ड के डेट ऑफ बर्थ को सुधार करवाना होगा। तो जिस प्रकार से आपके टेंथ के मार्कशीट पर डेट ऑफ बर्थ होगा वही डेट ऑफ बर्थ आपको अपने आधार कार्ड पर करवाना होगा। तो उसके लिए आप अपने नज़दीकी आधार सेंटर पर विजिट कीजिएगा और वहां पर जा करके आप अपने आधार कार्ड को सुधार करवा लीजिएगा। तो ये प्रोसेस हो गया आधार डीओबी मिसमैच वाले स्टूडेंट के लिए। और चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि जिस स्टूडेंट का मार्क्स वेरिफिकेशन स्टेटस में मिसमैच दिखा रहा है, यानी कि आपका मार्क्स मिसमैच हो चुका है, तो आपको क्या करना होगा। तो देखिए, जिस स्टूडेंट का मार्क्स मिसमैच हो चुका है उसके लिए अभी यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। जैसा कि अभी आप इस वेबसाइट के होम पेज पर आइएगा तो यहाँ पर आपको इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में दो ही ऑप्शन दिया गया है। एक जो है कास्ट कैटेगरी, जिस स्टूडेंट का मिसमैच हो चुका है उसको अपना कास्ट कैटेगरी सुधार करने का, और दूसरा है read the instruction before apply online का। तो इस वाले लिंक पर आप क्लिक करके अप्लाई करने से पहले इसका गाइडलाइन पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं कि इसके लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो क्या कैटेगरिया रखा गया है और क्या क्या चीज को आपको ध्यान में रखना है, वो सारी जानकारी आप इस लिंक पर क्लिक करके पढ़ सकते हैं। और अब यहाँ पर एक ऑप्शन है डीओबी वेरिफिकेशन का। तो जैसा कि हम अभी आपको बताए हैं कि अगर आपका डीओबी मिसमैच हो चुका है तो आपको अपने आधार कार्ड के डीओबी को पहले सुधार करवाना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलता है मदर्स नेम वेरिफिकेशन स्टेटस का। तो अगर आपका मदर्स नेम मिसमैच हो चुका है तो इस केस में आपको क्या करना होगा। तो देखिए, अगर आपका मदर्स नेम मिसमैच हो चुका है तो इसके रिगार्डिंग भी अभी इस वेबसाइट पर कुछ भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। जैसे ही इस सब के रिगार्डिंग कुछ ऑप्शन आपके लिए आता है तो हम आपको वीडियो बना करके जानकारी दे देंगे कि किस प्रकार से आपको सुधार करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलता है फादर्स नेम का। तो यहाँ पर अगर आपका फादर्स नेम वेरिफिकेशन स्टेटस में फादर्स नेम मिसमैच हो चुका है तो देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले चेक करना है कि आपके आधार कार्ड पे और आपके मार्कशीट पर जो है आपके फादर्स का नाम दोनों जगह सेम है या कुछ अलग भी तो नहीं है। मान लीजिए अगर आपके आधार कार्ड पे आपके फादर्स का नाम कुछ अलग है तो आपको सबसे पहले अपने आधार कार्ड पे फादर्स नेम को सुधार करवाना होगा। उसके बाद ये डिटेल्स ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो एक ऑप्शन मिलता है आधार वेरिफिकेशन स्टेटस का। तो अगर आपका आधार वेरिफिकेशन स्टेटस reject हो चुका है तो इस केस में आपको जो है आपके मार्कशीट के अनुसार आपके आधार कार्ड के सारा डिटेल्स को सुधार करवाना होगा। जैसे ही आप अपने मार्कशीट के अनुसार आधार कार्ड के सारा डिटेल्स को सुधार करवा लेते हैं, यहाँ पे आपका आधार वेरिफिकेशन स्टेटस में आधार वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो कुछ स्टूडेंट का नेम वेरिफिकेशन स्टेटस में नेम मिसमैच हो जाता है। तो अगर आपका भी नेम मिसमैच हो चुका है तो आपको सबसे पहले आपको अपने आधार कार्ड को मार्कशीट के अनुसार सुधार करवाना होगा, यानी कि जो भी नाम आपके मार्कशीट पे है वही नाम आपको अपने आधार कार्ड पे करवाना होगा। जैसे ही आप सुधार करवा लेते हैं यहाँ पे आपका डिटेल्स ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा।
इसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। और मान लीजिए कि ये सारा डिटेल्स जो है आपके आधार कार्ड के अलावा कुछ और कारण से reject हुआ है, तो ऐसे में आपको कैसे अपना डिटेल्स को सुधार करवाना है तो उसका भी जानकारी आप समझ लीजिए। मान लीजिए कि अगर आपका जो नेम मिसमैच हो चुका है वो आपका बैंक अकाउंट के कारण हुआ है, तो सबसे पहले आपको अपने मार्कशीट के अनुसार जो है आपको अपने बैंक अकाउंट में नेम को करवाना होगा, यानी कि जो भी नाम आपके मार्कशीट पे है वही नाम आपको अपने बैंक अकाउंट में करवाना होगा। उसके बाद ही आपका ये डिटेल्स वेरीफाई हो जाएगा, उसके बाद ये डिटेल्स ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप अपने डिटेल्स को सुधार करवा सकते हैं। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में मुख्यमंत्री बालक बालिका माध्यमिक प्रोत्साहन योजना 2023 के reject form को सुधार करने के रिगार्डिंग संपूर्ण जानकारी बताए हैं। तो वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर अभी भी आपके मन में किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई देने का पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।